गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हम लोग डिस्कस करेंगे Nodal Planes. पिछले लेक्चर में हम लोगों ने यूनिट प्लेन्स देखा था, देखते हैं नोडल प्लेन क्या है। सबसे पहले Nodal Planes पढ़ने से पहले हम देखते हैं नोडल पॉइंट्स क्या होते हैं। तो डेफिनेशन क्या है नोडल पॉइंट की? Two points on principal axis of an optical system having unit positive angular magnification are called as nodal points. मतलब क्या हुआ, ऐसे दो पॉइंट ऑप्टिकल एक्सिस के ऊपर जिन दो पॉइंट के कॉरस्पॉन्डिंग आपको एंगुलर मैग्नीफिकेशन वन मिले। एंगुलर मैग्नीफिकेशन वन का मतलब हुआ उन दो पॉइंट्स पे जो रे आ रही है वो रे आपका सेम एंगल बनाए ऑप्टिकल एक्सिस के साथ। जैसे कि ये फिगर हमारे पास दिखाई दे रही है, फिगर 4.10 ए। तो यहाँ पे हम क्या देखेंगे कि आपके पास सपोज एन वन तो आपका फर्स्ट नोडल पॉइंट हो गया, यहाँ पे ये जो आपका एन वन बना, ये this is first nodal point and N one N two is second nodal point. तो एन वन पॉइंट के ऊपर जो आपकी रे आ रही है, ये इस डायरेक्शन में जो रे आ रही है ना, इस डायरेक्शन में ये आपके आपका एंगल बना रही है अल्फा एंगल किसके साथ, this is making angle alpha with optical axis. ऐसे ही एन टू पॉइंट पे जो आपकी रे बाहर निकल रही है तो ये एंगल भी कितना बना रही है, अल्फा एंगल, ये वाली रे एंगल कितना बना रही है, अल्फा एंगल बना रही है ऑप्टिकल एक्सिस के साथ। तो ये दोनों एंगल, अब सपोज this पहला एंगल अल्फा वन मान ले, दूसरा अल्फा टू मान ले, तो एन वन और एन टू को हम ऑप्टिकल पॉइंट, नोडल पॉइंट्स कब बोलेंगे, जब एंगल अल्फा वन, अगर ये यहाँ पे जो एंगल है ना आपका, ये, ये, ये वाला एंगल, इसको हम अल्फा की बजाय अल्फा वन लिख लेते हैं, एंड इस एंगल को, ये वाला जो एंगल है इसको हम अल्फा टू लिख लेते हैं। तो अगर आपके पास क्या हो जाए, alpha one is equal to alpha two हो जाए यहाँ पे, ठीक है, तो उस केस में आपके पास क्या होगा, हम बोलेंगे alpha one is equal to alpha two is equal to, ये किसके इक्वल हो गए, दोनों अल्फा के इक्वल हो गए। Then we can say that N one is N one and N two are nodal points. दूसरे हम क्या बोल सकते हैं कि जो आपकी एन वन पॉइंट से जो रे पास कर रही है और जब वो एन वन पॉइंट पे एंटर करेगी और जब वो एन टू पॉइंट से लीव करेगी, तो उन दोनों पॉइंट्स पे अगर आपकी रे क्या है, पैरेलल है, तो that means हम क्या बोल सकते हैं, these two points are nodal points. ठीक है, अगर रे पैरेलल होगी तो then, then also these two points are called nodal points, क्योंकि अगर alpha one is equal to alpha two की कंडीशन सेटिस्फाई हो जाती है तो इसका मतलब क्या हो गया कि जो रे आपकी एन वन से पास कर रही है और जो एन टू से रे निकल रही है, दोनों रेज आपकी कैसी होंगी, दोनों रेज आपकी पैरेलल होंगी। एंगल सेम है तो दो आपकी दोनों लाइन क्या होंगी भाई, एक सेम ऑप्टिकल एक्सिस तो सेम है, उस सेम एक्सिस के साथ ये दोनों लाइन क्या बना रही हैं, एक जैसा एंगल बनाएँगी, तो दोनों रेज क्या होंगी आपकी, पैरेलल होंगी। तो इसका मतलब क्या हुआ, कितने भी जो आपका ऑप्टिकल सिस्टम है उससे इसने पास किया तो कितने भी आपके रिफ्रैक्शन और रिफ्लेक्शन हुए, ठीक है, लेकिन वो होने के बाद जब वो एन टू पॉइंट से पास करे तो वो क्या रहे, सेम डायरेक्शन में निकले, वहाँ से ऑप्टिकल एक्सिस के साथ सेम एंगल बनाए। Then we can say that these two points are called nodal point, ठीक है। तो नोडल पॉइंट हो गया। अब आता है नोडल प्लेन। तो जो प्लेन इन एक्सिस के थ्रू पास करेगा, नोडल प्लेन क्या होगा, जो प्लेन इस, इस पॉइंट एन वन और एन टू के थ्रू पास करे और ऑप्टिकल एक्सिस के परपेंडिकुलर हो, उस प्लेन को हम क्या बोलेंगे, नोडल प्लेन बोलेंगे। वो प्लेन जो पॉइंट, जो नोडल पॉइंट से उनसे नोडल पॉइंट से तो पास करे और ऑप्टिकल एक्सिस के परपेंडिकुलर हो, उस प्लेन को हम क्या बोलेंगे, नोडल प्लेन बोलेंगे। जैसे कि आपके पास इस फिगर में आपको दिखाई दे रहा है, फिर से जूम आउट कर लेते हैं फिगर को। इस फिगर में जो एन वन पॉइंट है, एन वन पॉइंट से ये वाला जो प्लेन आपका डॉटेड लाइन से रिप्रेजेंट कर रखा है, ये प्लेन पहला नोडल प्लेन हो जाएगा और ये वाला प्लेन आपका क्या हो जाएगा, जो ये डॉटेड लाइन से दिखा रखा है, ये दूसरा नोडल प्लेन होगा। तो पहला नोडल प्लेन भी क्या है आपका, ऑप्टिकल एक्सिस के परपेंडिकुलर हो गया और एन वन से पास कर रहा है। ऐसे ही दूसरा ऑप्टिकल एक्सिस के परपेंडिकुलर भी है और एन टू से पास कर रहा है। तो ये आप हमारे पास क्या हो जाएँगे, दो Nodal Planes हो जाएँगे, ठीक है। तो अब हमारे पास जब हम किसी रे की पोज-, कोई रे अगर किसी ऑप्टिकल सिस्टम में पास कर रही है या किसी मीडियम में पास कर रही है तो उसकी पोजीशन बताने के लिए हम दो कोऑर्डिनेट्स यूज़ करते थे। एक तो ऑप्टिकल डायरेक्शन कोसाइंस यूज़ करते थे और एक उसकी हाइट। ऑप्टिकल डायरेक्शन कोसाइन किसके इक्वल होता है, लैम्डा किसके इक्वल होता है, म्यू इंटू साइन अल्फा के इक्वल होता था। और साइन, अगर हम पैराएक्सियल ऑप्टिकल सिस्टम की बात कर रहे हैं तो फॉर पैराएक्सियल ऑप्टिकल सिस्टम आपका एंगल छोटा है तो इसलिए साइन अल्फा किसके इक्वल हो जाएगा, अल्फा के इक्वल हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपके पास, यहाँ पे क्या हो जाएगा, लैम्डा वन तो किसके इक्वल आ जाएगा, mu one sine alpha one के, और, और वो किसके इक्वल हो जाएगा, म्यू वन अल्फा वन के। ऐसे ही सिमिलरली लैम्डा टू किसके इक्वल हो जाएगा, म्यू टू अल्फा टू के इक्वल हो जाएगा। और अगर हमारे पास ये नोडल, ये जो पॉइंट्स जिनकी हम बात कर रहे हैं, if these two points are nodal points then alpha one is equal to alpha two is equal to alpha के इक्वल हो जाएगा यहाँ पे। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, और अगर हम बात करें, अगर हम बात करें तो आ, आ, अगर हम बात करें कि हमारा जो ऑप्टिकल सिस्टम है उसके दोनों तरफ सेम मीडियम है, हमने उसको फ्री स्पेस में रख दिया, तो उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना होगा, सपोज मतलब या तो हम क्या कर दें उसको, जैसे सपोज आपने अपने एक लेंस को वाटर में रख दिया कि दोनों तरफ उसके सेम मीडियम है, तो एक तरफ भी रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अगर म्यू है तो दूसरी साइड भी आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना होगा, म्यू हो जाएगा। तो अगर दोनों तरफ आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सेम रहेगा तो इसका मतलब mu one is equal to mu two होगा और alpha one is equal to alpha two आपका किस कंडीशन से हो चुका था, because we have considered that these two points are nodal points. तो आपके पास क्या हो जाएगा, यहाँ से lambda one is equal to lambda two निकल के आ जाएगा। क्यों निकल के आ जाएगा, क्योंकि आपके पास क्या हो जाएगा, lambda one is equal to किसके आ जाएगा, लैम्डा टू के। कैसे आ जाएगा, क्योंकि आपके पास क्या हो गया, lambda one is equal to तो क्या हो गया, अगर मान लो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स म्यू हो गया और एंगल अल्फा हो गया तो लैम्डा वन भी म्यू इंटू अल्फा हो गया, और सिमिलरली आपके पास लैम्डा टू भी किसके इक्वल हो गया, म्यू इंटू अल्फा के इक्वल हो गया। तो इसलिए क्या आ जाएगा यहाँ से, lambda one is equal to lambda two के इक्वल आ जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ से क्या हो जाएगा आपके पास, अगर हम क्या करें, हम अगर इस तरह का आपके पास कोई भी ऑप्टिकल सिस्टम है और उसके लिए हम जो आपका इंसिडेंट पॉइंट और जो फाइनल पॉइंट एमरजेंट पॉइंट है उसके आपके एमरज-, एमरजेंट रे के आप कोऑर्डिनेट्स लिखना था, वो लैम्डा टू वाई टू, वो किसके इक्वल होते हैं, B plus A D A D one minus A zero minus A D two plus C. और यहाँ पे डी, डी वन और डी टू को कौन रिप्रेजेंट कर रहा है, डी वन तो है डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस, और डी, डी टू क्या होता था आपका इमेज का डिस्टेंस। तो ऑब्जेक्ट हमने कहाँ माना, एन वन पॉइंट पे, तो ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस तो डी एन वन हो गया और इमेज का डिस्टेंस हो गया डी एन टू। ये हम निकाल चुके हैं, ये वाली इक्वेशन जो 4.81 है ये पहले हमने निकाल ली थी डायरेक्ट जब हमने ऑप्टिकल सिस्टम डिस्कस किया था जनरल, तो उस केस में यहाँ तक हम पहुँच गए थे इस वाली इक्वेशन, इक्वेशन 4.81 जो ये लिख रखी है। तो जो हमने 4 पॉइंट पहले आर्टिकल में इक्वेशन 4.47 निकाली थी उसको एक बार देख लेते हैं। ये हमने इक्वेशन 4.47 निकाल ली थी, ये कंडीशन लगा के कि जब हमारा दोनों एक एक्सिस है, दोनों पॉइंट ऑप्टिकल एक्सिस पे इमेज भी और ऑब्जेक्ट भी, अगर वाई वन आपका ज़ीरो था, हाइट इमेज ऑब्जेक्ट की ज़ीरो थी तो इमेज की भी हाइट ज़ीरो हो जाती है, तो उस केस में B D two minus D plus A D one D two minus C D one आपके पास क्या हो जाता था, ये ज़ीरो हो जाता था, ठीक है। और ये कंडीशन लगा के हमारे पास क्या आ गया था, lambda one lambda lambda two lambda Y two किसके इक्वल आ गया था, B A D one minus A zero A D two plus C के इक्वल हमारे पास आ गया था ये, ठीक है।
तो अब यहाँ से हम इस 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 इक्वेशन को डायरेक्ट यूज़ कर लेंगे। तो यहाँ पे डी वन की जगह क्या हो जाएगा आपके पास, डी एन वन हो जाएगा और डी टू की जगह हो जाएगा डी एन टू। तो ये हमने यूज़ कर लिया। तो यहाँ से अगर जब हम इसको मल्टीप्लाई करके लिखेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, लैम्डा टू किसके इक्वल हो जाएगा, लैम्डा टू जब इस इन इन दो मैट्रिसेस को आपस में क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, पहली रो पहला column B plus A D N one, B plus A D N one is equal to क्या हो जाएगा आपके पास, तो
अंदर नहीं थोड़ा नीचे हो जाएगा।
क्या हो जाएगा यहाँ से B plus A D N one into lambda one plus minus A into Y one, और सेकंड रो और फर्स्ट कॉलम को जब लेंगे तो ये तो चीज़ हो जाएगी लैम्डा टू के इक्वल, और लैम्डा जब आप zero into lambda one plus minus A D N one D N two plus C into Y one करोगे तो वहाँ से आपकी कंडीशन निकल जाएगी वाई टू के लिए। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, और अगर हम क्या मान लें एक्सियल पॉइंट मान लें, तो एक्सियल पॉइंट में क्या होता है कि आपकी इमेज का हाइट ज़ीरो है, ऑब्जेक्ट की हाइट ज़ीरो है तो इमेज की हाइट भी कितनी होती है, ज़ीरो हो जाती है। अगर वाई वन को ज़ीरो मान लें तो वाई टू भी क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो यहाँ से आपकी कंडीशन आ गई, जब इनको मल्टीप्लाई करोगे तो लैम्डा टू आ गया आपका B plus A D N one into lambda one, और हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं अगर these two points are nodal points और with that the the medium on both side of optical system is same, then lambda one is equal to lambda two की कंडीशन हमारे पास है। That means B plus A D N one किसके इक्वल हो जाएगा, lambda one is equal to lambda two होगा, तो लैम्डा वन से लैम्डा टू कट कट हो जाएगा, that means B plus A D N one is equal to one हो जाएगा। और यहाँ से क्या आ जाएगा आपके पास, A D N one is equal to one minus B के इक्वल आ जाएगा। That means D N one किसके इक्वल आ जाएगा आपके पास, D N one is equal to one minus B by A. और ये क्या हो गया, अगर आप इसको देखोगे तो जब हमने जो डी यू वन निकाला था यूनिट प्लेन के लिए, तो डी एन वन और डी यू डी वन की वैल्यू भी कितनी आई थी, वन माइनस बी बाई। तो that means क्या हो गया, उस इक्वेशन के साथ, वो इक्वेशन थी हमारे पास फोर पॉइंट सिक्स फाइव, उसके साथ अगर इसको कंपेयर करेंगे तो क्या है हमारे पास डी एन वन किसके इक्वल आ गया, डी यू वन, मतलब जो यूनिट प्लेन है वन था वो आपका नोडल प्लेन वन के साथ कोइंसाइड कर रहा है विद the condition कि आपके पास जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स होगा दोनों साइड ऑप्टिकल मीडियम के वो सेम रहेगा, तो यूनिट प्लेन आपका नोडल प्लेन के साथ कोइंसाइड करेगा। अब जो, जो हमने देखा था ना यूनिट प्लेन आपका क्या कर रहा था, यूनिट प्लेन आपका जो आ रहे थे वो उसके अंदर मिल रहे थे हमें ऑप्टिकल सिस्टम के, लेकिन यहाँ पे नोडल प्लेन हमें क्या कर सकता है, ऑप्टिकल सिस्टम के बाहर भी मिल सकता है और ऑप्टिकल सिस्टम के अंदर भी मिल सकता है। ठीक है, यहाँ पे अब कंटिन्यू करते हैं नेक्स्ट।
अब हमारे पास मैग्नीफिकेशन की जो कंडीशन थी जो वहाँ पे उस दिन लगाई थी, तो मैग्नीफिकेशन की क्या थी हमारे पास, B plus A D N one is equal to C one by C minus A D N two किसके इक्वल था, that is equal to magnification. वो किसके इक्वल था, मैग्नीफिकेशन के इक्वल था। तो अब आपके पास वो इक्वेशन क्या थी, B plus A D one is equal to one by C minus A D two थी। अब डी टू, डी टू की जगह तो यहाँ डी एन टू हो गया और डी वन की जगह हमारे पास क्या हो गया, डी वन की जगह हो गया हमारे पास डी एन वन, ठीक है। तो यहाँ से आपके पास क्या आ जाएगा, B plus A D N one is equal to is equal to one by C minus A D N two, और यहाँ से हो गया C minus A D N two, क्योंकि B plus A D N one किसके इक्वल था, यहाँ पे किसके इक्वल था, वन के इक्वल था, that mean C minus A D N two is equal to one, और यहाँ से क्या हो जाएगा आपके पास A D N two is equal to C minus one, that means D N two is equal to C minus one by A. और इसको जब आप इक्वेशन फोर पॉइंट सिक्स सिक्स जो आपकी नोडल यूनिट प्लेन की इक्वेशन थी उसके साथ कंपेयर करोगे तो आपको क्या देखोगे कि डी यू टू किसके इक्वल निकल के आया था, वहाँ पे C minus one by A के इक्वल निकल के आया था, that means D N two किसके इक्वल हो गया, डी डी यू टू हो गया। तो मतलब यहाँ से आप बोल सकते हो अगर मीडियम के दोनों तरफ जो आपका ऑप्टिकल सिस्टम है उसके दोनों तरफ सेम मीडियम है तो आपका यूनिट प्लेन किसके साथ कोइंसाइड करेगा, आपका नोडल प्लेन के साथ कोइंसाइड करेगा, या हम बोलें कि नोडल प्लेन यूनिट प्लेन के साथ कोइंसाइड करेगा। नेक्स्ट is, अब हम क्या करेंगे, डेरिवेशन ऑफ लेंस इक्वेशन। जो हमारे पास लेंस फॉर्मूला होता है ना, one one by V minus one by U is equal to one by F, ये हम नोडल प्लेन से यहाँ से भी निकाल सकते हैं। तो अब हमारे पास क्या हो गया, अगर हम क्या मान लें, यहाँ पे फिगर दे रखी है आपके पास फोर पॉइंट वन वन, इस फिगर में हम मान लें कि आपके पास एक कन्वेक्स लेंस है जिसका रेडियस ऑफ कर्वेचर तो सी है, और जिसका ऑप्टिकल मतलब रेडियस ऑफ कर्वेचर तो आपका क्या हो गया, फोकल लेंथ उसकी एफ हो गई, और सी हमने मान लिया उसका ऑप्टिकल सेंटर, ठीक है, सी तो मान लिया उसका ऑप्टिकल सेंटर और फोकल लेंथ उसकी मान ली एफ। तो एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है उसके लिए एट पॉइंट ओ, ठीक है, ओ पॉइंट पे एक इसमें ओ पॉइंट, यहाँ पे जो ये ओ पॉइंट, ओ पॉइंट पे तो आपको ऑब्जेक्ट रखा हुआ है और उसके कोरस्पॉन्डिंग आपको इमेज मिलती है आई पॉइंट पे। तो इसके लिए अगर आपको सिस्टम मैट्रिक्स लिखनी हो तो आप, या फिर मैट्रिक्स लिखनी हो तो कैसे लिखोगे, तो हमने देखा था कि हम उल्टे चलते हैं, इमेज से चलेंगे। तो इमेज से जब आप लेंस तक पहुंचोगे तो ट्रांसलेशन हो रहा है, तो उसके कोरस्पॉन्डिंग आप ट्रांसलेशन मैट्रिक्स लिखोगे। यहाँ पर वो हो गई आपकी one zero D one by mu था। अब हम मान लेते हैं कि दोनों तरफ रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कितना है, वन है, तो वी क्या हो गई आपकी, Image distance D D two basically V होगी ना यहाँ पे, तो वी डी टू हो गई तो क्या हो जाएगा we by mu मतलब वी वी बाई वन, तो ये we one हो जाएगा। उसके बाद उसके बाद क्या हो जाएगा आपके पास, वो एस किसके इक्वल हो जाएगा, वन ज़ीरो we one. और दूसरा फिर आपकी आएगी रिफ्रैक्शन मैट्रिक्स। रिफ्रैक्शन मैट्रिक्स क्या होती है, one minus P zero one, और क्या हो जाएगा फिर तीसरा, फिर ट्रांसलेशन होगा। ट्रांसलेशन कहाँ से कहाँ तक होगा, ये जो आपका लेंस है इस लेंस से इस ओ पॉइंट तक, ठीक है। तो आपके पास क्या हो जाएगा, वो आ जाएगा वन ज़ीरो, डिस्टेंस कितना था U one, D D D आता था ना, डी की जगह यहाँ पे क्या है यू है, और डी बाई म्यू होता था, और डी बाई म्यू की जगह क्या हो जाएगा म्यू रिफ्रैक्टिव इंडेक्स यहाँ पे कितना ले लिया हमने, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ले रखा हमने इज इक्वल टू वन। तो क्या हो जाएगा आपके पास, जो आप डी बाई म्यू वहाँ लिखते थे ना उसकी जगह आ जाएगा you by one, ठीक है। तो ये यू हो जाएगा आपका यहाँ पे बेसिकली। तो एस किसके इक्वल हो गया फिर से, अब अब यहाँ पे हम क्या कर लेंगे, ये हमने लिख ली एक बार मैट्रिक्स। उसके बाद नेक्स्ट स्टेप में जो पावर होती है किसी भी लेंस के लिए, तो लेंस के लिए आपकी पावर किसके इक्वल होती है, वन बाय फोकल लेंथ। ये आपकी बाय डेफिनेशन है कि जो पावर ऑफ ए लेंस होती है that is equal to one by one by distance of focal length. तो अब आपके पास एस किसके इक्वल हो जाएगा, ये आपने पी की जगह वन बाई एफ पुट कर दिया, तो एस किसके इक्वल हो गया यहाँ पे one zero V one one minus one by F zero one one zero U one, ठीक है। अब इन मैट्रिसेस को आपस में मल्टीप्लाई आप कर दोगे, सेकंड और थर्ड को पहले मल्टीप्लाई करेंगे, उसके बाद इसको फर्स्ट के साथ मल्टीप्लाई कर देंगे, तो आपके पास S is equal to one minus U by F minus one by F V minus U V by F plus U और fourth element minus V by F plus one आ जाएगा, ठीक है। ये सिंपल मैथमेटिक्स है इसमें। उसके बाद आपके पास क्या हो जाएगा, अब आप आपने ये मैट्रिक्स लिख लिया, अगर मान लो ओ पॉइंट के कोऑर्डिनेट आपके पास क्या है, लैम्डा वन वाई वन है, और हम मान के चल पड़े, मान लें कि तो अगर आपके पास वाई वन और वाई टू क्या है, वाई वन और वाई टू आपके कोऑर्डिनेट है ओ पॉइंट के, and Y lambda one Y one है ओ पॉइंट के coordinate and lambda two Y two है आपके आई पॉइंट के इमेज के कोऑर्डिनेट। तो आप क्या कर सकते हो, lambda two Y two is equal to system matrix into lambda one Y one होता है आपके पास। तो lambda two अब हमने जो माने हैं, जो हमारे पास ऑब्जेक्ट मानना है, वो कैसा मानना है, आपका पॉइंट ऑब्जेक्ट है, मतलब उसकी हाइट ज़ीरो है, वो एक्सिस पे है आपका ऑब्जेक्ट, तो आपकी इमेज भी एक्सिस पे ही आपको मिलेगी। तो लैम्डा टू ज़ीरो किसकी, जो आपके वाई वन हो जाएगा वो ज़ीरो हो जाएगा और कॉरस्पॉन्डिंगली आपका वाई टू भी क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो आपकी इक्वेशन जो बनेगी वो बनेगी lambda two zero one minus U by F. अब जो ये सिस्टम मैट्रिक्स आपने यहाँ पे लिखा ली थी ये लिख दोगे one minus U by F minus one by F V minus U V Y by F plus U और fourth element minus U by V by F plus one into lambda one zero matrix, ठीक है। और जब आप इसको मल्टीप्लाई करोगे, जो आपकी ये राइट हैंड साइड में दो मैट्रिसेस हैं, पहले की रो दूसरे का कॉलम, फिर पहले की दूसरी रो दूसरी मैट्रिक्स का कॉलम, जब इसको मल्टीप्लाई करके और जो लेफ्ट हैंड साइड में आपकी मैट्रिक्स है लैम्डा टू ज़ीरो इसके साथ कंपेयर करोगे तो आपको लैम्डा टू तो किसके इक्वल मिल जाएगा, one minus V by U by F into lambda one plus zero. और सेकंड आपका जो ये होगा, जब आप करोगे ना सेकंड रो को कॉलम के साथ multiply, V minus U V by F plus U into lambda one plus minus V, ये क्या बन जाएगा आपका, यहाँ पे ये बन जाएगा आपका ये वाली चीज़ V minus U V by F plus U into lambda one plus minus V by F plus one into zero. ये किसके इक्वल बन जाएगा, जब आप लेफ्ट के साथ कंपेयर करोगे तो ये ज़ीरो है यहाँ पे वाई वन की वैल्यू, तो ये ज़ीरो के इक्वल हो जाएगा। और यहाँ से आपके पास क्या हो जाएगा, अब इसको आप क्या, ये जब जो ये सेकंड टर्म है ये वाली जब ज़ीरो के साथ मल्टीप्लाई होगी तो ये भी ज़ीरो हो जाएगी। That means क्या हो जाएगा आपके पास, v minus U V by F plus U into lambda one is equal to zero आ जाएगा। और that means यहाँ से आपके पास क्या हो जाएगा, यहाँ से आपके पास हो जाएगा v minus U V by F plus U is equal to zero, क्योंकि लैम्डा वन आपका ज़ीरो नहीं है, ठीक है। That means आपका क्या हो जाएगा, v plus U is equal to, अब you we by F को आप राइट हैंड साइड में ले गए, U V by F, that means यहाँ से क्या हो जाएगा, जब ये you we जो मल्टीप्लाई में है यहाँ ऊपर, इसको जब नीचे लाओगे तो डिवाइड में चला जाएगा और क्या मिलेगा आपको, one by U plus one by V is equal to one by F. और अब हम इसके ऊपर ये हमारे पास निकल के आ गया, उसके ऊपर अब हम साइन कन्वेंशन लगाते हैं। साइन कन्वेंशन किस तरह से, क्योंकि हमारा जो यू है वो डिस्टेंस हम कहाँ में कैसे मेज़र कर रहे हैं, जो you distance है उसको हम यहाँ फिगर में हम देखेंगे कैसे मेज़र करेंगे। ऑप्टिकल सेंटर जो हमारा ओरिजिन है सी, उस ओरिजिन से लेफ्ट साइड में पड़ेगा वो, तो कोई भी ओरिजिन से लेफ्ट साइड में डिस्टेंस होगा उसको हम क्या मानते हैं, नेगेटिव मानते हैं। तो वो चीज़ यहाँ पे यू क्या हो जाएगा आपका, नेगेटिव हो जाएगा। तो that means क्या हो जाएगा, one by F is equal to one by V minus one by U क्या हो जाएगा आपके पास, is equal to one by F. That means one by F is equal to one by V minus one by U के इक्वल हो जाएगा।
तो ये आपके पास निकल के आ गया हमारे पास लेंस फॉर्मूला, ठीक है। अब उसके बाद हम आते हैं System of two lenses. अगर हमारे पास दो लेंस का सिस्टम है तो दो लेंस हमारे पास, जैसे कि आपको इस फिगर में दिखाई दे रहे हैं, सपोज़ हमारे पास इस तरह से दो लेंसेज हैं और उन दो लेंसेज के बीच में हमारे पास डिस्टेंस है डी, ठीक है। तो उन दो लेंसेज के बीच में जब आपके पास डिस्टेंस डी हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, एक लेंस हमारे पास सपोज पहले लेंस का फोकल लेंथ एफ वन है, दूसरे लेंस का एफ टू है और उन दोनों, दोनों डी डिस्टेंस से सेपरेटेड हैं। तो इस पूरे सिस्टम के लिए अगर आपको एक सिस्टम मैट्रिक्स लिखनी हो तो आपका जो पहला लेंस है वो तो क्या करेगा, रिफ्रैक्शन करेगा, दूसरे लेंस के थ्रू भी रिफ्रैक्शन होगा और दोनों लेंस के बीच में जो डी डिस्टेंस है इस डी डिस्टेंस में आपका क्या होगा, ट्रांसलेशन होगा। तो पहले रिफ्रैक्शन के लिए जब आप मैट्रिक्स लिखोगे तो वो क्या हो जाएगी, मैट्रिक्स आपके पास रिफ्रैक्शन के लिए क्या होती है मैट्रिक्स, वन माइनस पी और ज़ीरो और वन, ये मैट्रिक्स होती है हमारे पास। और यहाँ पे हमारे पास क्या हो जाएगा, पी को हम किससे, लेंस के केस में हम क्या, हमें पता है कि जो पावर होती है that is reciprocal of focal length, तो वो रेसिप्रोकल ऑफ फोकल लेंथ होगी, तो पी की जगह हम क्या पुट कर देंगे, वन बाई एफ पुट कर देंगे। तो जब हम पहले लेंस के लिए रिफ्रैक्शन मैट्रिक्स लिखेंगे तो वो क्या हो जाएगी, ये वन माइनस पी की जगह क्या होगा, minus one by F one zero one, और जब दूसरे लेंस के लिए लिखोगे तो वो हो जाएगी one minus one by F two zero one, क्योंकि दूसरे लेंस का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपके पास क्या है, सॉरी दूसरे लेंस की फोकल लेंथ कितनी है, वन बाई एफ टू है। और जब इन दोनों के बीच में ट्रांसलेशन मैट्रिक्स लिखोगे तो ट्रांसलेशन मैट्रिक्स किसके इक्वल होती है, वन ज़ीरो किसके इक्वल होती है, ऐसे ट्रांसलेशन मैट्रिक्स आपके पास one zero D by mu और वन। अब म्यू यहाँ पे क्या मान लेते हैं हम कि ये जो दो लेंसेज हैं, इन दो लेंसेज के बीच में जो मीडियम है वो उसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सपोज कितना है, वन, हम उसके बीच में एयर मान लेते हैं, तो एयर का रिफ्रैक्टिव इंडेक्स आपका किसके इक्वल होता है, refractive index for air is one, ठीक है। तो इन, इन दोनों के बीच में म्यू की वैल्यू वन हो जाएगी तो क्या हो जाएगा, और डिस्टेंस दोनों के बीच में डी है तो कैपिटल डी की जगह तो हमारे पास आ गया ये यहाँ पे इस, इस, इस मैट्रिक्स में स्मॉल डी और म्यू की जगह आ गया वन, तो ये जो ट्रांसलेशन मैट्रिक्स बनेगी वो बनेगी वन ज़ीरो डी वन, ठीक है। अब उसके बाद हमारे पास क्या हो जाएगा, इन मैट्रिसेस को अगर हम लिखें, एक टोटल मैट्रिक्स लिखें इसके लिए, सिस्टम मैट्रिक्स इस पूरे सिस्टम के लिए अगर हम लिखें तो वो क्या हो जाएगी आपके पास वन माइनस, इमेज की तरफ से चलते हैं हम, उल्टा हमने पहले भी डिस्कस किया था कि जब इकट्ठा लिखने हो तो हम इमेज साइड से चलेंगे, तो ये हो जाएगी one minus one by F two zero one multiply with one zero D one multiply with one minus one by F one zero one, ठीक है। और अब हम क्या कर देंगे, इस सबसे पहले तो इस सेकंड और थर्ड मैट्रिक्स को क्या कर देंगे, आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे, तो वो आ जाएगा one minus one by F one D minus Fourth element D minus D by F one plus one, ठीक है। और अब इसको जब आप फर्स्ट मैट्रिक्स, इन दो मैट्रिक्स को मल्टीप्लाई करोगे तो आपके पास सिस्टम मैट्रिक्स एस निकल के आ जाएगी। First element one minus D by F two, second minus one by F one plus D by F one F two minus one by F two, third D and fourth minus D by F one plus one. फिर जब आप इसको ये निकालने के बाद जब इसको कंपेयर करोगे सिस्टम मैट्रिक्स के साथ, आपके पास सिस्टम मैट्रिक्स क्या थी, जो जनरल हम लोग लिखते थे वो क्या होती थी, S is equal to B minus A minus D C के। तो पहला एलिमेंट तो बी किसके इक्वल हो जाएगा, one minus D by F two के, ऐसी ए किसके इक्वल हो जाएगा, ये ए एलिमेंट किसके इक्वल हो जाएगा, ये होता है ना सेकंड पोजीशन पे एलिमेंट, इसको और इस ए को जब आप कंपेयर करोगे तो ए किसके इक्वल हो जाएगा, one by F one plus one by F two minus D by F one F two, क्योंकि यहाँ पे minus F minus one by यहाँ पे आपका क्या है minus one by F one है और minus one by F two था, लेकिन ये माइनस ए के इक्वल था, तो जब वो नेगेटिव साइन उधर जाएगा तो ए किसके इक्वल हो जाएगा, one by A is equal to one by F one plus one by F two minus D by F one F two के इक्वल हो जाएगा। और अब आप क्या करोगे, इसको हमने जब निकाला था, जब हमने सिस्टम के लिए निकाली थी, जो ए की वैल्यू, ए की वैल्यू किसके लिए पिछले आर्टिकल में किसके इक्वल निकल के आई थी, वन बाई ए किसके इक्वल निकल के आया था, वन बाई एफ के इक्वल निकल के आया था। तो इस पूरे सिस्टम को वो वन बाई एफ किसके लिए निकल के आया था, एक पूरे सिस्टम के लिए निकल के आया था। तो इस पूरे सिस्टम को अगर हम मान लें कि एक सिंगल ऑप्टिकल सिस्टम है और इस सिंगल ऑप्टिकल सिस्टम के अंदर अब जो दो लेंस हैं और वो डी डिस्टेंस से अपार्टेड है, तो अगर इस पूरे के पूरे ऑप्टिकल सिस्टम के लिए हमें क्या लिखनी हो, इक्वेशन लिखनी हो, तो इसका जो कंबाइंड फोकल लेंथ इसकी आई, उस कंबाइंड फोकल वो जो ए होगा वो किसके इक्वल निकल के आया था हमारा, पहले इसकी कंबाइंड फोकल लेंथ के इक्वल निकल के आया था। तो इसकी कंबाइंड जो फोकल लेंथ आई वो उसको ए, ए को हम किससे रिप्लेस कर देंगे, उससे रिप्लेस कर देंगे, तो एक ही जगह आपके पास क्या हो जाएगा, यहाँ पे एक ही जगह तो वन बाई एफ आ गया यहाँ पे, एंड ये एक ही जगह तो वन बाई एफ आ गया, और आपका क्या हो गया, right hand side as it is one by F one plus one by F two minus D by F one F two. तो यहाँ से ये इस इक्वेशन से क्या निकल के आता है आपके पास, अगर आपके पास सिस्टम कैसा है, अगर आपके पास दो लेंस का सिस्टम है और वो डी डिस्टेंस से अपार्टेड है, तो उन पूरे सिस्टम की जो कंबाइंड फोकल लेंथ होगी वो किसके इक्वल होगी, one by focal length of first lens plus one by focal length of second lens minus D by focal length of first lens into focal length of second lens. अब आपके पास सपोज डी ज़ीरो हो जाए कि दोनों लेंस के बीच में डिस्टेंस ज़ीरो है, दोनों लेंस बिल्कुल एक दूसरे को टच कर रहे हैं, तो आपका उस केस में क्या हो जाएगा, वन बाई एफ किसके इक्वल आ जाएगा, in that case one by F is equal to one by F one plus one by F two. मतलब डी ज़ीरो हो जाएगा तो वन बाई एफ किसके इक्वल आ जाएगा, one by F is equal to one by F one plus one by F two के इक्वल आ जाएगा। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि दोनों की अगर आप फोकल लेंथ को रेसिप्रोकली ऐड कर दो तो वो रेसिप्रोकल आ जाएगी कंबाइंड फोकल लेंथ की, अगर उन दोनों के बीच में डिस्टेंस डी क्या है, ज़ीरो है। तो इसी के साथ ये वाला चैप्टर हमारा यूनिट बल्कि कंप्लीट हो जाती है। आगे का नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। Thank you.